हे गाइस वेलकम बैक, स्वागत है एक बार फिर से नई अपडेट में। ये टनल टू के आसपास की अपडेट है, पिछली अपडेट को कंटिन्यू ही करेंगे। तो ये कुछ मटेरियल देख रहे हैं आप पड़ा हुआ, पूरी डिटेल बताऊंगा इसका क्या किया जाएगा। तो चलिए करते हैं आज के व्लॉग की शुरुआत। और ये है लास्ट एंड, यहाँ पर anjikhadbridge को इस देखिए इस पिलर्स पर रखा जाएगा। और ये कुआं अभी आपको खाली मिल रहा है, अभी पूरी डिटेल बताऊंगा कि इसका आगे क्या किया जाएगा। तो ये देखिए पूरा लास्ट यहाँ पर आकर इसको स्टे करना है ब्रिज को। तो चलिए बढ़ते हैं अब आगे। अभी कुछ Pillar थोड़ा इनकम्प्लीट सा आपको दिख रहा होगा, क्या किया जाएगा इसको आगे कैसे कंप्लीट किया जाएगा और क्या काम बाकी, पूरी डिटेल बताऊंगा। वहाँ नीचे जाकर पास जाकर ही देखेंगे। और साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे कुछ लोगों के घर हैं, हेमलेट्स जैसी हैं। और क्या नज़ारा यहाँ पर रहता होगा इनके लिए, जब ट्रेन चलेगी तो इनके लिए कुछ और ही सुहावनापन यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और इसी के साथ टनल की तरफ बढ़ेंगे। तो ये देखिए टनल के ऊपर बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप कैसे रॉक बोल्टिंग की गई है। अभी कुछ और भी थोड़े एरिया में ऐसा लग रहा है कि की जाएगी, कुछ ऐसी स्थिति यहाँ की बनी हुई है। और ये देखिए एक बिल्डिंग है, बिल्डिंग में कुछ इस तरह की देखिए पाइप्स रखी हुई हैं, जैसे यहाँ पर भी रोप्स लगानी हो। तो क्या किया जाएगा ये तो हमें फ्यूचर में पता चलेगा आने वाले कुछ दिनों में। और चलिए यहाँ से आगे बढ़ के वहाँ नीचे जाके दिखाता हूँ आपको। सो अब ये नीचे ये जो डेस्क जैसे पड़े हुए देख रहे हैं, इसका क्या किया जाएगा, यहाँ पर एक सपोर्ट दी जाएगी ब्रिज बनाने के लिए। ये, ये नंबर का ब्रिज देख रहे हो आप, Pillar, और वो आगे का Pillar देख रहे हो, और वो जो साथ में डेस्क है वहाँ से डायरेक्ट यहाँ पर एक ब्रिज सा बनाया जाएगा। ब्रिज को Pillar पर रखने के साथ और इस वाले छोटे से बीच में ब्रिज को कंस्ट्रक्ट करने से पहले यहाँ पर एक बहुत बड़ा challenge यहाँ पर है। नेक्स्ट उसको भी डिस्कस करेंगे। चलिए यहाँ से नीचे चलते हैं पहले। भाई साहब आज इतनी शांति है यहाँ पर, छुट्टी का दिन है। देखिए पाँव की आवाज़ भी कितनी ज़्यादा आ रही है। सो गाइस यहाँ पर ये Pillar देख रहे हैं और इसका ये बेस जो है कुआं जैसा खाली पड़ा हुआ, इसका क्या किया जाएगा ये भी डिस्कस करते हैं। उससे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि सबसे बड़ा challenge क्या यहाँ पर आ रहा है। सो गाइस थोड़ा सा इस तरफ घूमकर आप देखेंगे तो ये बहुत बड़ा रीजन है, बहुत बड़ा एरिया, ये आपको स्लोप दिख रही होगी बहुत बड़ी सी, यही सबसे बड़ा challenge बनकर आ रहा है। देखिए आगे दिखाता हूँ, ये देखिए ये जो स्लोप है यही सबसे बड़ा challenge है। बात यह कि ये जो जितना भी एरिया आप देख रहे हैं प्लेटफॉर्म बना हुआ है और ये स्लोप का और ये और जहाँ पर Pillar कंस्ट्रक्ट किए गए हैं, ये सारा का सारा एरिया अनस्टेबल है क्योंकि ये खुद फिल करके बनाया गया था। जो डेब्रीज, रॉक डेब्रीज थी उनको यहाँ पर फिलअप किया गया था और देन इस बेसमेंट को बनाकर यहाँ पर Pillar कंस्ट्रक्ट किया गया। अब क्या है कि ये एरिया इतना स्टेबल नहीं है, रॉक स्ट्रक्चर भी इतना स्टेबल नहीं। देखिए नीचे तक कितना दूर तक एरिया है और ये पूरा का पूरा एरिया इतना अनस्टेबल है। अगर बिना इसको प्रोटेक्शन के अगर यहाँ पर ब्रिज को कनेक्ट कर दिया गया और लंबे समय तक ये यहाँ पर टिक नहीं पाएगा। और उसके लिए यहाँ पर वहाँ बेसमेंट से लेकर रिवर बेड से लेकर ऊपर तक मजबूत रॉक, मजबूत कंक्रीट वाल चढ़ानी पड़ेगी ताकि ये पूरे एरिया को सपोर्ट कर पाए।
सो गाइस, अब बात कर लेते हैं इस Pillar की। इस Pillar को क्या किया जाएगा, इसको बीच से खाली रखा गया है। वाई? देखिए, इसको इसलिए खाली रखा गया है क्योंकि इसको फिल किया जाएगा थर्मोकोल, स्टायरोफोम होती है जो थर्मोकोल, उसका और सीमेंट के मिक्सचर को, कंक्रीट थर्मोकोल मिक्सचर को, इसको स्टायरो कंक्रीट भी शायद बोला जाता है, उसके मिक्सचर के साथ इस Pillar को फिलअप कर दिया जाएगा। क्योंकि ये जो मिक्सचर है ये वाइब्रेशन को बहुत अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लेता है, क्योंकि यहाँ पर जब ट्रेन चलेगी पिलर्स के ऊपर वाइब्रेशंस भी बहुत ज़्यादा होंगी और दूसरा यहाँ पर हवाओं की स्पीड 200 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकती है, जो कि काफ़ी वाइब्रेशन इम्पैक्ट ब्रिज पर डालेगी और वो वाइब्रेशन इस Pillar पर आएगी और उस वाइब्रेशन की वजह से Pillar के आसपास क्रैक्स ना आ जाए, उसको एब्जॉर्ब करने के लिए स्टायरो कंक्रीट बनाकर इसके बीच भरा जाएगा और उसी का काम अब चल रहा है। और इसके ऊपर तब तक ब्रिज को नहीं स्टे किया जाएगा जब तक इसको स्टायरोफोम और कंक्रीट से भर ना दिया जाए और then जो साइड की प्रोटेक्शन वाल है जब तक वो कंप्लीट नहीं हो जाती, सुनने में ये आ रहा है, तब तक इस ब्रिज को इन Pillar के ऊपर स्टे नहीं किया जाएगा। तो देखते हैं फ्यूचर में क्या अपडेट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। जो भी अपडेट होगी आपको यहाँ पर मिलती रहेगी। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक कर देना। आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।